Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS। और CSAT previous year series के अंदर आज का हमारा टॉपिक है LCM and HCF। Yes, LCM and HCF। ये देखिए, अगर हम प्रीवियस ईयर का एनालिसिस करते हैं तो LCM HCF पे से हर साल क्वेश्चन आता है। ये देखिए कि एक से दो क्वेश्चन तो आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो, क्योंकि 2014 में वन क्वेश्चन था, 2015 में वन क्वेश्चन था, 2016 में वन क्वेश्चन था, बट 17 18 में क्वेश्चन नहीं था, ठीक है। बट आगे देखो आप कि 19 और 20 के अंदर आगे फर्दर टू टू क्वेश्चन हैं। That means कि we can expect one to two question from LCM and HCF। Okay, so आज के क्लास के अंदर मैं आपको प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन कराऊंगी और साथ साथ में हमें ये भी पता होना चाहिए कि कहाँ पे LCM HCF अप्लाई हो रहा है। तो आज के क्लास के बाद I think LCM HCF के अंदर आपको कोई डाउट नहीं रहने वाला है। ओके, क्योंकि स्टेटमेंट को देख के हमें पता चल जाएगा कि कहाँ पे LCM यूज होना है, कहाँ पे HCF यूज होना है। बस अगर और हमें स्टेटमेंट से ये पता चल जाता है कि यहाँ पे मुझे LCM फाइंड आउट करना है, HCF, उसके बाद तो कुछ भी नहीं रह जाता क्वेश्चन के अंदर। Okay, so let us start. यहाँ पे देखिए अपने पास फर्स्ट क्वेश्चन है 2014 का। क्या है क्वेश्चन? कह रहा है कि a bell rings every 18 minutes, a second bell rings every 24 minutes, yes 24 minutes 18 minute, a third bell rings every 32 minutes, if all the three bells ring at the same time at 8 o'clock। कहते हैं सबसे पहले किस टाइम पे बजी हो? 8 o'clock in the morning, at what other time will they all ring together। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है बेल से रिलेटेड कि इतने टाइम के बाद बेल आपकी रिंग हो रही है, उसके बाद इतने टाइम के बाद, या कुछ लोग हैं वो इतने टाइम के बाद मिलते हैं, इतने टाइम के बाद मिलते हैं, तो वो कब इकट्ठे मिलेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह के जब भी क्वेश्चन आते हैं तो उस केस के अंदर क्या है, आपको LCM फाइंड आउट करना है, ये ध्यान रख लो, ठीक है। जब भी इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो क्या करना है आपने, LCM फाइंड आउट करना है, और जो आपकी LCM की वैल्यू होगी उतने टाइम के बाद में वो आपकी जो बेल्स हैं वो इकट्ठी साइमल्टेनियसली बचेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में मिनट्स में है, सो अपने पास में टाइम कितना आ जाएगा, टाइम इंटरवल के कितने टाइम के बाद में बेल्स अपने इकट्ठी बजेंगे, तो ये आ जाएगा आपके पास में, yes this is interval. Time interval क्या होगा, equal to LCM of 18, 24 and 32। Yes, LCM सभी को निकालना आता है। तो यहाँ पे देखिए अपने पास में LCM कितना आ जाएगा, अगर हम शॉर्ट ट्रिक से भी देखते हैं तो यहाँ से अपने पास में LCM कितना आ जाएगा, this will be 288, yes 288 आ जाएगा LCM, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में जो LCM है that will be 288, that means कि इतनी मिनट्स आ गई। डन, क्लियर है बिल्कुल। अब देखो LCM वैसे सभी निकाल लेंगे, LCM सभी को निकालना आता है, चलो फिर भी एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं।
ये हमारे पास में। अब सबसे पहले से स्मॉलर नंबर लेंगे हम, देन थ्री से जाएगा, देखो ये डन। तो ये अपने पास में वैल्यू कितनी आ गई, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर चौके हो गए आपके पास में दो सौ अट्ठासी। दैट मीन्स कितना आ गया आपके पास two eighty eight minutes LCM आ गया। अब ठीक है, टू एटी एट मिनट्स के बाद में सारी की सारी बेल्स इकट्ठी बजेंगी, बट क्वेश्चन ये नहीं है कि कितनी देर के बाद बजेंगी, क्वेश्चन है किस टाइम पे बजेंगी। ठीक है, तो किस टाइम पे बजेगी, तो इसको हम पहले कन्वर्ट कर लेते हैं आर के अंदर। टू एटी एट मिनट्स भी इट्स व्हाट कि आप आर के अंदर कन्वर्ट करोगे तो क्या करोगे, इसको सिक्सटी से डिवाइड कर दोगे। ठीक है, जब हम इसको सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगी वैल्यू, आर के अंदर आ जाएगी, छः चौके चौबीस, मतलब दो सौ चालीस हो गया, तो ये हो गया इतने घंटे और आपके पास फोर्टी एट मिनट्स बच गए, इतने मिनट्स। डन। दैट मीन्स कि after four hours and forty eight minutes of what, eight o'clock. Eight o'clock के बाद देखो चार घंटे के बाद में क्या टाइम होगा आपके पास में, बारह बज जाएंगे, बारह बज के अड़तालीस मिनट पे मिलेगी। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में, बारह बज के अड़तालीस minute, twelve forty eight hours. Yes, clear है ये? हाँ जी बताइए, कोई इसके अंदर किसी को कोई भी डाउट? ओके यस, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। यस, टू थाउजेंड फिफ्टीन का क्वेश्चन है, कहता है find the side of largest possible square slab which can be paved on the floor room two metre and fifty centimetre long and one metre and fifty centimetre broad. Yes, एक रूम है। अब यहाँ पे हमें ये लग रहा है कि ये जो क्वेश्चन है ये तो मेंसुरेशन का है, बट यहाँ पे देखो क्वेश्चन आपका LCM HCF का है। क्वेश्चन को देख के हमें पता होना चाहिए कि यहाँ पे क्या यूज हो रहा है। तो कह रहा है कि टू मीटर एंड फिफ्टी सेंटीमीटर एक साइड है और दूसरी जो साइड है that is one metre and fifty centimetre. Okay, also find the number of such slabs. तो अब इसके अंदर टाइल्स लगानी है, स्लैब्स लगानी है, स्क्वायर स्लैब्स लगानी है। स्क्वायर स्लैब्स लगानी है मीन्स कि जो उसकी साइड है आपकी स्लैब की वो ऐसे होनी चाहिए कि यहाँ से भी पूरी पूरी आ जाए आपकी, ठीक है, और अगर इधर से देखें तो भी पूरी पूरी आनी चाहिए। That means what should I do. तो यहाँ पे देखो मुझे क्या चाहिए एक तरह से कि एक ऐसा नंबर चाहिए, एक बड़े से बड़ा ऐसा नंबर चाहिए जो इन दोनों वैल्यूज को कट करता हो, ठीक है। और आप ये कह सकते हो कि हम अगर यहाँ पे इसका HCF निकाल लेते हैं then we will get the side of our tile, ठीक है, जो हमारी स्लैब है, स्क्वायर स्लैब है, उसकी आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पे स्लैब की साइड कैसे निकालोगे, That will be equal to what, HCF। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो वहां पे हमने क्या करना है, HCF फाइंड आउट करना है। देखो लास्ट वाले में क्या था, LCM, यहाँ पे HCF फाइंड आउट करना आपको। HCF of what, 2 metre and 50 centimetre और दूसरा जो है वो अपने पास में 1 मीटर एंड 50 सेंटीमीटर। ओके, तो आपका HCF के लिए हम क्या करेंगे, 250 कर लो, इसको सारा सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। जब इसका आप HCF निकालोगे तो HCF कितना आ गया हमारे पास में, that will be 50। HCF सभी को निकालना आता है, हाँ जी, आई होप सभी को आता होगा LCM, LCM और HCF। फिर भी एक बार मैं बता देती हूँ। देखो जैसे 250 है, ओके 250 है, यहाँ पे जो बड़ी वैल्यू उसको आपने अंदर लेना है एज ए डिविडेंड और जो छोटी वैल्यू उसको एज ए डिवाइजर हमने बाहर लेना है। ओके, अब यहाँ से देखो कितना आ गया, 1 से एक जा रहा है तो यहाँ पे वैल्यू आ गई आपकी 100। अब जो रिमाइंडर बचा है, रिमाइंडर को आपने डिवाइजर बनाना है और जो आपका डिवाइजर था उसको डिविडेंड बनाना है। ओके, कितना आ गया 50। अगेन यही प्रोसेस चलेगी आपकी कब तक, जब तक कि रिमाइंडर हमारा जीरो नहीं बच जाता। ठीक है, तो अब जिस स्टेप पे जाके हमारा रिमाइंडर जीरो होगा उस स्टेप का जो डिवाइजर है that will be your answer. तो यहाँ पे डिवाइजर क्या है 50, दैट मीन्स कि HCF कितना है आपके पास 50 सेंटीमीटर। ओके, एक तो ये सिंपल सा तरीका है। दूसरा अगर हम अगर माई शॉर्ट ट्रिक देखें तो शॉर्ट ट्रिक क्या कहती है कि देखो पहले ये देखो जो सबसे छोटा नंबर है दोनों के अंदर से वो इस दूसरे नंबर को डिवाइड कर रहा है, 150 से नहीं हो रहा। फिर हम क्या करते हैं कि 150 के आप ना फैक्टर देख लो, 150 के फैक्टर क्या बनेंगे 50, ठीक है ना, और 150। तो अब यहाँ से आप इसको फिर 50 से अगर हम डिवाइड करके देखते हैं तो 50 से ये भी डिवाइड है, ये भी डिवाइड है, दैट मीन्स कि 50 अपना HCF हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे अपने पास में 50 सेंटीमीटर आ गया, दैट मीन्स कि साइड ऑफ स्क्वायर, जो अपने पास में स्क्वायर है उसकी साइड कितनी आ जाएगी हमारे पास में 50 सेंटीमीटर। यस, क्लियर। तो ये क्या था हमारे पास question, find the side of the largest possible. वैसे भी अगर इस तरह क्वेश्चन हो ध्यान देखो, लार्जेस्ट पॉसिबल, लार्जेस्ट पॉसिबल मतलब कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आपको फाइंड आउट करना है। डन, तो ये आ गया आपका। अब आगे क्वेश्चन में ये भी कि also find number of such slab. अब देखो दो ऑप्शन में है 50 50, कौन सा चूज करेंगे, सो, ये भी हमें करना है। तो अगर number of slabs find out करनी है तो नंबर ऑफ स्लैब्स कितनी होंगी, this will be equal to area of the area of the field. जो भी आपके पास में ये रूम है, रूम का एरिया, रूम का एरिया कितना हो जाएगा आपका 250 into 150 divided by area of the slab. Slab का एरिया कितना हो जाएगा आपका, इसको हम कैंसिल आउट कर देंगे, ये हो गया 5 और ये हो गया अपने पास में 3, दैट मीन्स कितना आ गया हमारे पास 15।
क्लियर? सो कितनी स्लैब्स की जरूरत पड़ेगी? 15 स्लैब्स की। सो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? 50 and 50। Okay, yes, next question देखिए। There are 5 lobby clubs, clubs in a college, photography, yachting, chess, electronics and gardening. ठीक है जी। अब आगे है कि the gardening group meets every second day. जो गार्डनिंग ग्रुप है वो कितने दिनों के बाद मिलता है? 2 दिन के बाद। कह रहा है एवरी सेकंड डे, मतलब कि हर एक सेकंड डे मिल रहा है। ठीक है जी। The electronics group meets every third day, तीसरे दिन मिल रहा है। ठीक है। Chess group every fourth day, the yachting group meets every fifth day and the photography group meets every sixth day. How many times do all the 5 groups meet on the same day within 180 days? Yes. अब देखो ये वैसा ही क्वेश्चन नहीं जैसा अभी हमने बेल वाला क्वेश्चन किया था, ठीक है ना। वहां पे ये था कि कितनी देर के बाद जो बेल्स है वो इकट्ठी बजेंगी, ठीक है। और यहाँ पे क्या है कि भाई कितने दिनों के बाद में वो इकट्ठे मिलेंगे। अब अगर कितने दिनों के बाद, पहले तो हमने ये देखना कितने दिनों के बाद मिलेंगे, तभी हम डिसाइड कर पाएंगे कि 180 डेज में वो कितनी बार मिलेंगे। ओके, तो कितने दिनों के बाद मिलेंगे वो कैसे पता चलेगा? दिनों का हम इनका LCM निकाल लेंगे, जितने भी 5 के 5 है। तो यहाँ पे हम देखेंगे नंबर ऑफ डेज, तो जो इंटरवल है वो कितना होगा आपके पास में, LCM ऑफ, किसका LCM निकालोगे? सेकंड डे कह रहे, then third day, then fourth day, then fifth day और सिक्स डे। ठीक है, इसका जो LCM है, LCM आपके पास में आ जाएगा 60, या 60 will be the LCM। तो LCM आ गया आपके पास 60। दैट मीन्स कि they will meet after 60 days, हर 60 डेज के बाद में वो मिलेंगे। दैट मीन्स व्हाट कि 180 डेज में वो कितनी बार मिलेंगे, कितनी बार मिलेंगे, तो कितनी बार मिलेंगे? 180 days divided by 60, that means what, after 3 days, मतलब 3 बार मिलेंगे, sorry 3 times, not this is not days, this is times, okay sorry this is times, okay. Means हर 60 डे के बाद में वो सारे ग्रुप्स मिल जाएंगे। अगर वैसे भी देखें तो देखो 60 डेज के बाद मिले, मतलब फर्स्ट डे के बाद जैसे सिक्सटीएथ डे पे मिल गए वो, ठीक है, उसके बाद वन ट्वेंटियथ डे पे मिल जाएंगे और उसके बाद 180 पे, इतना ही गिवन है, इसके आगे तो नहीं जा सकते। दैट मीन्स कि 3 times they will meet, so answer will be 3। Okay, yes, next देखिए, next question is Sita and Geeta go for a swim after a gap of every 2 days, yes, and then every 3 days respectively. If on 1st January both of them went for swim together, when will they together next? Yes, again simple question है। क्या कह रहा है कि हर सीता और गीता तो हर दो दिन के बाद और तीन दिन के बाद जाती है, मतलब सीता हर दो दिन के बाद, ठीक है, और गीता तीन दिन के बाद। तब जैसे जो लास्ट क्वेश्चन था, यहाँ पे ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि इसके अंदर ना अलग-अलग आंसर्स आते हैं। थोड़ा सा क्वेश्चन के अंदर अगर ध्यान से देखो, अगर यहीं पे होता they go for swim second day and third day respectively, second day and third day respectively, तो उस केस के अंदर अपने पास में वैल्यूज क्या आनी थी कि वो कितने दिनों के बाद मिलेंगे, टू और थ्री का आप LCM निकाल लेते, कितना आ जाता है सिक्स, और सिक्स डे के बाद में वो मिल जाएंगे, मीन सेवन जनवरी आपका आंसर आ जाता। बट यहाँ पे ध्यान से देखना है आपने, वो क्या कह रहे हैं कि आफ्टर ए गैप, गैप है बीच में दो दिन का, that means कि कितने दिन बाद, that means कि कौन से दिन, तीन, तीसरे दिन। तो सीता जो है, सीता हर तीसरे दिन स्विमिंग के लिए जाती है, यही कह रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया, सीता हर तीसरे दिन स्विमिंग पे जाती है, ठीक है, थर्ड डे, और गीता हर फोर्थ डे पे। उसने कहा ना एवरी एंड गैप है यहाँ पे, बस ये छोटा सा ध्यान रखना है। जब गैप है that means what कि वो सेकंड और थर्ड डे नहीं कह रहा, वो कह रहा है कि इतने गैप के बाद, तो बीच में दो और तीन दिन का गैप है, that means कि थर्ड और फोर्थ डे है। ओके, तो कब मिलेंगे वो, कितने टाइम के बाद, कि LCM के इक्वल, LCM किसका निकालोगे आप, थ्री और फोर का, that means twelve. That means what कि they will, uh, go next together after twelve days. तो अब फर्स्ट कब गई है वो, फर्स्ट जनवरी को, तो after twelve days means what, thirteenth Jan. Okay, तो सिंपल है इस तरह के क्वेश्चन, बस जस्ट आपको ना स्टेटमेंट से ये पता होना चाहिए कि यहाँ पे मुझे करना क्या है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, LCM फाइंड आउट करेंगे, और LCM किन का फाइंड आउट करना है, थ्री और फोर का। ओके, यस, नेक्स्ट देखिए, next question is in a school every student is assigned a unique identification number. हर एक स्टूडेंट को एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर प्रोवाइड किया गया है। Okay, now a student in a football player, अब कह रहा है कि एक स्टूडेंट फुटबॉल प्लेयर है, if and only if the identification number is division by four, अगर वो फोर से डिविजिबल है। Whereas a student is cricketer, cricketer कब है, if and only if the identification number is divisible by six. Yes, football player है, फुटबॉल प्लेयर का क्या कह रहा है वो, यस, फुटबॉल प्लेयर का जो नंबर है that is divisible by four. Okay, और जो आपका क्रिकेटर है उसका जो आईडी है that is divisible by six. Done. आगे देखते हैं क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कहते हैं if every number from one to hundred is assigned to a student, ठीक है, then से जाना चाहिए, है ना, फोर और सिक्स दोनों से जाना चाहिए, that means what कि दोनों के LCM से जाना चाहिए, ठीक है ना। तो LCM एक ऐसा नंबर कौन सा होगा उनके LCM के बराबर, और LCM क्या आएगा यहाँ पे, LCM 4 और 6 का क्या आ जाएगा आपके पास 12। That means that number should be divisible by 12। तो यहाँ से 1 से लेके 100 तक 12 से डिविजिबल कितने नंबर होंगे? 12, 24, 36 up to what? 96, बारह अट्ठे छियानवे, ठीक है। दैट मीन्स टोटल कितने नंबर्स हो गए? 8 नंबर्स हो गए। 8 नंबर्स हो गए मीन्स व्हाट? 8 आईडी नंबर ऐसे हैं जो football as well as cricketer है। अब बात आती है कि अगर 8 आईडीज है दैट मीन्स कि 8 स्टूडेंट्स है, दैट मीन्स कि क्या हो गया आपके पास में आंसर 8 आ जाएगा। ओके, क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बिल्कुल क्लियर हो गया। जब भी इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आता है, ये चलो आपके पास में, अ, स्टूडेंट के ऊपर आ गया, कोई नंबर्स पे रिलेटेड अगर इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है कि एक नंबर इस नंबर से भी डिविजिबल होना चाहिए, इससे भी, इससे भी, तो उस केस में क्या करोगे कि आपने सबका पहले तीनों का LCM निकाल लो आप, ठीक है। और LCM के बाद में उससे देखो कि हाँ जी कितने जो नंबर है कितने मल्टीपल बन रहे हैं उस LCM के, जितने भी मल्टीपल्स बन रहे हैं वो आपका आंसर होगा। तो यहाँ पे भी हमने क्या किया, 4 और 6 का LCM निकाला। LCM कितना आ गया आपके पास, 12 आ गया। अब हमने 12 के मल्टीपल देख लिए कितने बनते हैं, तो 12 के मल्टीपल कितने बन रहे हैं, 8 बन रहे हैं। That means 8 will be your correct answer. Okay, yes. Next देखिए, कह रहा है if you have two straight sticks of length 7.5 and 3.25 feet. Yes, 2020 का क्वेश्चन है, अभी आया था ये question. What is the minimum length can you measure. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर क्या करेंगे हम, क्या कह रहा है कि minimum length you can measure. तो जब भी मिनिमम की बात हो रही है तो उस केस में अंदर कह रहा है कि क्या आप करोगे, बताओ कितनी लेंथ मेजर आप कर सकते हो इसके अंदर। तो इस केस में आप क्या फाइंड आउट करोगे, HCF फाइंड आउट करोगे। जो HCF आएगा that will be your answer. तो HCF अगर हम इसका निकालते हैं तो HCF कितना आ जाएगा, 7 पॉइंट है तो इसको पॉइंट को आप उसमें कन्वर्ट कर लो, पॉइंट को रिमूव कर देते हैं हम, ठीक है। तो ये अपने पास में वैल्यू कितनी आ जाएगी, दिस विल बी 7, इसको फीट को कन्वर्ट कर लेंगे अगर हम, दोनों की सेम यूनिट्स रख लो आप, सो that कि आप लोगों के लिए इजी रहे, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम निकालते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो HCF जब भी ध्यान रखना है कि हमारे पास में जब भी इस तरह के नंबर का HCF निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, HCF of numerator divided by what, LCM of denominator. तो यहाँ पे इसका जब आप LCM निकालोगे तो LCM कितना आ जाएगा आपके पास में, दिस विल बी 25। देखो 25 से ये भी डिविजिबल है, ये भी डिविजिबल है, डन। और अगर हम इसका LCM निकालते हैं तो LCM इसका कितना आ जाएगा, 100। दैट मीन्स व्हाट, क्या आंसर आ जाएगा 0.25 फीट।
ओके, तो two zero point two five feet will be the correct answer. अब देखो वैसे भी अगर लॉजिकली देखें इस क्वेश्चन को तो ये क्या कह रहा है कि सेवन पॉइंट फाइव फीट है, एक लेंथ है हमारे पास में कितनी, सेवन पॉइंट फाइव फीट है। जो दूसरी लेंथ है वो कितनी है, थ्री पॉइंट टू फाइव फीट है, थ्री पॉइंट टू फाइव फीट है। दैट मीन्स व्हाट, मान लो ये थ्री पॉइंट इसने नापना है तो ये हमारे पास में थ्री पॉइंट टू फाइव आ गई। अब थ्री पॉइंट टू फाइव अगर हम आगे लेके जाते हैं, ठीक है, तो कितना आ गया हमारे पास में, सिक्स नाप दिया इसने, यस, कितना मेजर कर लिया, सिक्स आ गया आपके पास, सिक्स, अ, कितना आ जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव आ जाएगा। Three point two five, three point two five, that means six point five. अब सिक्स पॉइंट फाइव तो मेजर हो गया, दैट मीन्स कि जो रिमेनिंग पार्ट बच गया ये कितना बच गया आपके पास में, वन फीट। तो हमारे माइंड में आता है कि वन फीट जो है, वन फीट जो है वो मिनिमम हम लेंथ यहाँ से मेजर कर सकते हैं। बट यहाँ पे एक पॉइंट और देखो कि ये वन फीट है, ठीक है, मान लीजिए जैसे मेरे पास ये ये है, ठीक है, ये वो जो आप मेरा पार्ट है मैंने यहाँ तक देख लिया कि भाई ये वन फीट है और एक दूसरी लेंथ है मेरे पास ये वाली। अब इतना इतना करके मैं इसको थ्री टाइम्स अगर मैं देखूँ तो ये जो दूसरी लेंथ है मेरी ये कितनी है, थ्री पॉइंट टू फाइव है, और यहाँ से हम वन फीट मेजर कर सकते हैं। दैट मीन्स कैसे हम इसको मेजर कर सकते हैं, वन फीट, ठीक है जी। उसके बाद में जो दूसरा है अपने पास में फिर वन फीट और फिर वन, बच गया कितना, वन वन वन, ये कितना बच जाएगा, zero point two five. That means कि ये वाला पार्ट जो है वो मिनिमम रहेगा आपका। डन, तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव। क्लियर है? यस, दोनों तरीके से मैंने आपको बता दिया। HCF से ज़्यादा ये है कि आपको कुछ लॉजिक नहीं लगाना, सिंपल जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है आप HCF निकालो तो आपके पास में एक ऐसी वैल्यू आ जाएगी जो दोनों को डिवाइड कर पा रही है, जो उसको मेजर कर पा रही है। तो यहाँ पे अपने पास में क्या आ जाएगा, zero point two five will be the correct answer. Simple, yes, HCF निकालो सिंपल। नेक्स्ट देखिए, next is what is the greatest length of x such that three is to one by two meter and eight is to three by four meter are integral multiple of x. Integral multiple of x means what, कि एक ऐसी लेंथ जो दोनों को डिवाइड कर पा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम क्या निकालेंगे, HCF find out करेंगे। यस, आपको पता होना चाहिए क्वेश्चन को देखिए कि यहाँ पे मुझे क्या करना है कि एक ऐसा हाईएस्ट लेंथ होनी चाहिए जो हमारे ये जो है इसकी भी इंटीग्रल मल्टीपल हो और इसकी भी, तो वो क्या होगा आपका HCF. अब HCF मैंने अभी आपको बताया कि अगर मेरे पास में नंबर्स जो है वो <laughs> क्या है हमारे पास में, ये जैसे फ्रैक्शन में नंबर है तो फ्रैक्शनल नंबर का हम HCF निकालना हो तो क्या करते हैं, HCF of numerator divided by LCM of denominator. तो यहाँ पे भी यही करेंगे। तो पहले इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, मिक्स फ्रैक्शन में वैल्यू है इसको पहले हम सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या निकालना है, HCF, LCM, sorry LCM नहीं है ये HCF है।
HCF of what? Three is to one by two and eight is to three by four metre. Just ये लेना है आपको। ओके, तो यहाँ पे अपने पास में वैल्यू क्या आ जाएगी, this will be seven by two और ये कितना हो गया आठ चौके बत्तीस और तीन पैंतीस, थर्टी फाइव बाई फोर। अब HCF के केस में क्या लेंगे हम, HCF of numerator divided by LCM of denominator. Okay clear, तो यही करना है हमने। तो यहाँ पे देखो क्या करोगे, seven and thirty five, seven thirty five का HCF कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। अभी भी मैंने बताया कि इस तरह के अंदर तो डायरेक्ट ही कर लो, देखो सेवन से दोनों के दोनों नंबर डिविजिबल है, that mean seven will be the HCF। और अगर हम LCM देखें टू और फोर का HCF, LCM, तो LCM कितना आ जाएगा आपके पास में, फोर आ जाएगा and this value will be equal to what, one is to three by four. So one is to three by four will be the correct answer. Done, clear है? तो ये आपके क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में आए हुए थे वो मैंने आपको सारे सॉल्व करा दिए। अभी हम कुछ क्वेश्चन इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे। यस, तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है three numbers are in ratio three four five. तीन नंबर है, थ्री फोर फाइव की रेशियो में है वो। कह रहे हैं कि LCM कितना है उसका ट्वेंटी फोर हंड्रेड है, then what is the HCF। तो हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपके पास में रेशियो गिवन है, रेशियो गिवन है तो आप क्या करोगे, तो आप ये बताओ कि HCF होता क्या है, highest common factor. Highest common factor means what, कि एक ऐसा नंबर जो सभी के अंदर कॉमन है, मेरा सभी के अंदर कॉमन है। और जब रेशियो में अगर मेरे पास में नंबर है, that means what कि थ्री फोर एंड फाइव की रेशियो में ये हमारा फर्स्ट नंबर है, सेकंड नंबर है और ये मेरा थर्ड नंबर है। ओके, अब रेशियो का मीनिंग क्या है कि इन सभी के अंदर ये एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, एक कॉमन एक ऐसा नंबर है जो सबके साथ में हमारा मल्टीप्लाई हो रहा है। दैट मीन्स कि ये वैल्यू क्या है, three x, four x and five x. अब इन सभी में कॉमन क्या है, एक्स कॉमन है, और जो कॉमन वैल्यू होती है उसको हम क्या कहते हैं, HCF बोलते हैं, ठीक है ना। जो कॉमन वैल्यू उसी को तो HCF कहेंगे। दैट मीन्स व्हाट कि अगर मुझे एक्स की वैल्यू मिल जाए तो मुझे HCF मिल गया। डन। अब यहाँ पे इन सभी का अगर मैं LCM निकालूं तो LCM क्या आएगा, LCM निकालते टाइम हम क्या करते हैं, जो कॉमन वैल्यू उसको बाहर निकाल के कर देते हैं ना। देखो यहाँ पे सिंपल देखो आप थ्री एक्स, फोर एक्स और फाइव एक्स का LCM क्या निकालोगे आप, पहले एक्स से डिविजिबल है सारा, डन। तो सिंपल क्या आ गया आपके पास में, ये सिक्सटी एक्स आ गया। तो हमें ये करने की जरूरत नहीं है, जब भी अगर रेशियो में वैल्यूज गिवन होती है उस केस में आप डायरेक्टली करोगे, क्या करोगे, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर मान लो वैल्यूज कुछ और होती तो हमारी कैंसिल आउट हो जाती, या फिर सिंपल ऐसे कर लो कि ये जो तीन नंबर है इनका आप LCM निकाल लो, ठीक है। सिर्फ तीनों नंबरों का LCM निकाल के उसके आगे आप एक्स पुट कर दो। तो यहाँ पे अपने पास में क्या वैल्यू आ जाएगी, सिक्सटी एक्स आ गया। और LCM यहाँ पे क्या गिवन है आपके पास, 2400 गिवन है। That means this 60 is equal to what, 2400। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, 40। That means x is equal to what, 40। अब 40 क्या है, अभी मैंने आपको बताया कि जो कॉमन है दैट इज HCF। तो यहाँ पे कॉमन क्या है, x है, तो x क्या है आपका, HCF है। So x A will be the correct answer. Done. तो इस तरह का क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बन जाता है रेशियो वाला। तो रेशियो और LCM HCF की जब भी बात हो रही है तो यहाँ पे देखना है कि जो हमारा कांस्टेंट है, constant will be the HCF. Done, yes. Next देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the greatest possible length which can be used to measure exactly the length 7 metre, 3 metre and 85 centimetre and 12 metre and 95 centimetre. ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो, अब अगेन उसी तरह का क्वेश्चन आ रहा है अपने पास में कि वैल्यूज मेजर करनी है आपको। अब कह रहा है कि द ग्रेटेस्ट पॉसिबल लेंथ, भाई एक ऐसी लेंथ मुझे मेजर करनी है, एक ऐसी मेरे पास में स्केल चाहिए मुझे। सिंपल सी बात यह है कि मुझे एक ऐसा स्केल चाहिए जो मेरी इस वैल्यू को भी मेजर कर दे, इसको भी मेजर कर दे और इसको भी मेजर कर दे, ठीक है ना। तो और वो स्केल मैक्सिमम लेंथ का मुझे चाहिए कि हाँ जी जितना भी पॉसिबल हो सकता है। तो जब भी इस तरह का क्वेश्चन निकालना है तो अगेन हमें क्या करना है, HCF फाइंड आउट करना है, ठीक है। दैट मीन्स कि HCF of what, 7 metre, 3 metre and 85 centimetre and 12 metre and 95 centimetre. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, HCF, और वो HCF किसके इक्वल होगा, आपका मैक्सिमम पॉसिबल लेंथ के इक्वल होगा जो कि इन तीनों को मेजर कर सके। ओके, तो यहाँ पे आपके पास 7 metre, 3 metre and 85 centimetre and third one is 12 metre and 95 centimetre. Okay, तो अब इसका HCF करने के लिए क्या करोगे, कि ना यूनिट को सेम कर लिया करो। जैसे पहले था तो हमने उसका पॉइंट रिमूव करके सेम कर लिया था, तो यहाँ पे भी हम यूनिट को सेम कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास 700 centimetre, 385 centimetre and 1295 centimetre. इसका आप HCF फाइंड आउट कर लो। तो यहाँ पे आपका HCF कितना आ जाएगा, 35 will be your HCF। HCF सभी को निकालना आता, अभी भी मैंने आपको मेथड बताया, दोबारा से रिपीट कर देते हैं। ओके, देखो सबसे पहले क्या करना, कोई भी इनमें से, ले मैंने दो नंबर्स पे बताया था, अभी मैं थ्री नंबर्स पे बता रही हूँ आपको। कोई भी तीनों में से आप दो नंबर ले लो, ठीक है ना, दो नंबर आप ले लो, ले लाइक हमने ये नंबर ले लिया, ठीक है। तो जो बिगर नंबर है उसको हमने क्या करना है, डिविडेंड बनाना है, और जो स्मॉलर नंबर है उसको हमने बाहर रखना है। क्लियर। तो यहाँ पे अपने पास में वन से चला जाएगा ये, अगेन प्रोसेस रिपीट करेंगे हम। कितना आ गया आपके पास, 35। ओके, अब देखो ये प्रोसेस कब तक रिपीट करनी है हमने, जब तक हमारा एंड में रिमाइंडर जीरो ना बच जाए, ठीक है। तो यहाँ पे ये सेवेंटी है, सेवेंटी को हमने फिफ्टी सेवन टू जा सॉरी थर्टी फाइव टू जा सेवेंटी हो गया, रिमाइंडर जीरो बच गया आपका। तो ये थर्टी फाइव जो है उस केस में जो हमारा डिवाइजर होगा, divisor will be your HCF। That means कि सेवन हंड्रेड और थ्री एट्टी फाइव का HCF कितना आ गया, थर्टी फाइव। अब हमें इसको चेक करना है थर्ड नंबर के साथ में, जो थर्ड है, थर्ड से इसको हम फिर डिवाइड करेंगे थर्टी फाइव से, ठीक है। और यहाँ पे आप देख रहे हो दिस इज डिविजिबल, अगर ये डिविजिबल है तो इसका मतलब क्या है कि यही आपका HCF होगा। क्लियर? हाँ जी, डन। इसको आप कर लेंगे, ये देखो तीन से चला जाएगा, दिस विल बी पाँच पंद्रह, तीन तीन नौ और एक दस। Okay, that means this is your HCF। तो कितना आ जाएगा आपके पास, thirty five centimetre. Done. So thirty five centimetre will be the correct answer. Okay, next question देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है three numbers which are co prime to each other. तीन नंबर है एक दूसरे के क्या है, को प्राइम से। को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, जो एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं करते किसी भी नंबर से। दैट मीन्स व्हाट कि उनका HCF वन होता है, ठीक है ना, क्लियर। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि तीन नंबर है जो कि को प्राइम है, such that product of the first two is 551 and that of last two is 1073, the sum of three numbers is, तीनों का सम कितना होगा। अब अगेन यहाँ पे अभी पहले हमने देखना है कि क्या आएगा, को प्राइम नंबर है, अब दोनों का प्रोडक्ट गिवन है। मेरे पास में नंबर है मान लीजिए एक्स वाई और जेड। अब इसने क्या कहा है कि भाई ये जो दो नंबर्स है ना, इनका मल्टीप्लीकेशन आएगा 551, ठीक है, और इन दो नंबर्स का जो मल्टीप्लीकेशन है दैट इज 1073। अब यहाँ पे एक बात देखो आप कि जो y है ये x y दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो y बीच में आ रहा है, दैट मीन्स कि y एक कॉमन ऐसा नंबर है जो इस प्रोडक्ट के बीच में भी इस प्रोडक्ट के बीच में भी है, और वो कॉमन नंबर कौन सा होता है, हाँ जी, दोनों के अंदर एक ऐसा नंबर जो इसको भी डिवाइड करे इसको भी डिवाइड करे, जो दोनों को डिवाइड करता है उसको क्या कहते हैं हम, HCF, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो यहाँ पे ये क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इसका कॉमन फैक्टर है ना, इसमें भी कॉमन है और इसमें भी कॉमन है। दैट मीन्स कि y की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, अगर हम इन दोनों का HCF निकाल ले तो हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी। तो हमने क्या करना है, यहाँ से इसका HCF निकाल लेना।
ठीक है, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास में। यस, ये हो गया आपके पास two and two and five, then five fifty one हो गया उन्नीस, ये हो जाएगा आपके पास three and this will be two, नौ अट्ठे बहत्तर, एट। ओके, सो क्या आ गया, ट्वेंटी नाइन आ गया। दैट मीन्स व्हाट कि y की वैल्यू क्या है आपकी, यस, y की वैल्यू क्या है हमारी, ट्वेंटी नाइन है। Y आ गया आपके पास। अब देखो अगर एक्स वाई फाइव फिफ्टी वन है, एक्स वाई क्या है, फाइव फिफ्टी वन है, सिंपल सी बात है कि एक्स वाई क्या है हमारे पास, फाइव फिफ्टी वन है, y की वैल्यू क्या है हमारे पास, ट्वेंटी नाइन है, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, five fifty one divided by twenty nine. Simple. That means what कि अगर मैं इसको ट्वेंटी नाइन को डिवाइड कर देती हूँ तो मेरे पास में क्या आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी। तो ये यहाँ से देखो ये आ गया आपका सिंपल नाइनटीन आ जाएगा। जब आप इसको डिवाइड करोगे तो अपने पास में वैल्यू क्या आ रही है, nineteen. That mean first number भी मुझे मिल गया। सेम वे अब जो y है, y z दोनों का प्रोडक्ट कितना है, वन जीरो सेवन थ्री है। तो अगर मैं इसको ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई सॉरी डिवाइड कर दूं तो मेरे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, z की। तो ये देखो ये हमारे पास में वैल्यू क्या आ जाएगी z की, ये देखो ये आ रहा है आपका, अ, उनतीस दूनी अठवंजा, ठीक है, और ये हो जाएगा सात, ट्वेंटी सेवन। यस क्लियर, तीनों नंबर आ गए हमारे X Y Z. Now our question is the sum of three numbers is, sum of three numbers कितना हो जाएगा फिर, नाइनटीन प्लस ट्वेंटी नाइन प्लस ट्वेंटी सेवन। ये हो गया आपके पास में नौ नौ अट्ठारह सात पच्चीस, ठीक है ना, और यस क्लियर, यस क्लियर है। हाँ जी बताइए, कोई डाउट हो यहाँ पर तक? तो इस तरह से हम इसको डायरेक्टली कर लेंगे। तो इस तरह का आई थिंक अब HCF LCM के अंदर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, आई थिंक यस। क्या सब में दिक्कत आ रही है? देखो एक मिनट, हाँ, दोबारा चेक कर लेते हैं। दिस विल बी नाइनटीन, ओके ठीक है, ये उनतीस आ गया। इसको इससे करेंगे हम तो ये हो जाएगा आपके पास में उनतीस दूनी अठवंजा, थ्री, थ्री से जाएगा ये सत्ताईस, यस, थर्टी सेवन आएगा जी, यस थर्टी सेवन आएगा, ठीक है ना। तो जब थर्टी सेवन आएगा तो नंबर क्या हो जाएगा आपके पास में, एट्टी फाइव आ जाएगा। क्लियर? यस। तो अभी LCM HCF पे आई थिंक किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सिंपल है। जस्ट क्वेश्चन को देख के हमें ये पता होना चाहिए कि कहाँ पे मुझे LCM यूज करना है, कहाँ पे मुझे HCF यूज करना है। Okay, so it was all for today. अगर फिर भी कोई LCM HCF के अंदर प्रॉब्लम आ रही है then you can check the micro course. Micro course के अंदर आपके पास में, आ, टू टू थ्री वीडियोज अवेलेबल हैं LCM HCF पे, हर टाइप के क्वेश्चंस उसमें सॉल्व करवाए हैं, डन। और इसके अलावा कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हैं, बट आई थिंक कि इसमें कोई प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। फिर भी अगर आपको लगता है कि हाँ जी कुछ डाउट्स आ रहे हैं तो आप इसको कर सकते हो। Okay, so it was all for today, thank you so much.